हेलो एवरीवन, ये स्टोरी एक लड़की की जो कंटिन्यूसली अपनी विंडो से बाहर एक ट्री को देखती रहती है और उसे उसमें बहुत सारे लीव्स दिखाई देते हैं और उसके माइंड में धीरे धीरे ये बात सेट हो जाती है कि जब तक ये लीव्स दिखाई दे रहे हैं, जब तक ये लीव्स सर्वाइव कर पाएंगे तभी तक मैं भी सर्वाइव कर पाऊंगी। लेकिन धीरे धीरे उस पेड़ के पत्ते झड़ने लगते हैं because storm वगैरह का सीज़न आ जाता है और वो लड़की भी धीरे धीरे बीमार पड़ने लगती है। और अब वो लड़की इतनी बीमार पड़ जाती है कि डॉक्टर्स भी कुछ नहीं समझ पाते कि एक्चुअली इसे क्या हुआ है। तो welcome back friend, this is Aarti Sharma, you are watching Study Table. और आज जो हम स्टोरी पढ़ने वाले हैं उसका नाम है the last. It is written by O Henry. And अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, if you are a newcomer to my channel then don't forget to subscribe and hit the bell icon button also. And comment करके बताइए आपको इसका समरी कैसा लगा। और चलिए अब हम शुरू करते हैं इस स्टोरी को। तो देखिए, इस स्टोरी को लिखा है विलियम सिडनी पॉटर ने एंड ये पॉपुलरली जाने जाते थे ओ हेनरी के नाम से। ये अमेरिकन शॉर्ट स्टोरी राइटर है। इनका बर्थ हुआ था नॉर्थ कैरोलिना में ग्रीन्सब्रो बोलकर एक जगह है वहाँ पर। इन्होंने 1906 में कुछ पब्लिश किया था एक कलेक्शन जिसका नाम है the four million. Okay, and इसमें the gift of the Magi and Skylight room, ये सारी सारे क्रिएशंस भी इंक्लूडेड है। और अगर हम उनके फेमस वर्क का नाम देखें कि वो फेमसली किस चीज़ के लिए जाने जाते थे, then it is the ransom of Red Chief. Okay, and हम देखेंगे कि इनकी जो भी स्टोरीज़ हैं इनमें इनके ही एक्सपीरियंस रिफ्लेक्ट होते हैं ऑलवेज, एंड उसमें बहुत ज़्यादा विट होता है, क्लेवर वर्ड प्ले होता है। It means that ये वर्ड के साथ इस तरीके से खेलते हैं कि रीडर्स को थोड़ा सा इंटरेस्ट आता है कि एक्चुअली स्टोरी क्या है, एंड अनएक्सपेक्टेड ट्विस्ट एंडिंग भी रहता है। तो चलिए हम बिना कोई देरी किए इस स्टोरी को शुरू करें। One more thing friends that ये स्टोरी बहुत बड़ी है and at the same time इसमें बहुत सारे एक्सप्लेनिंग वर्ड्स भी है जो कि एक्सप्लेन किए बिना आपको शायद स्टोरी प्रॉपर समझ में ना आए, इसीलिए it will consume too much time and that's why I will not read out the whole story. आप बस देखिए मैं कहाँ पे मार्क करती हूँ रेड मार्कर से और उसके बाद इसे समझने की कोशिश करिए। तो देखिए, एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट था वेस्ट ऑफ वाशिंगटन में एंड ये कैसा था, स्क्वायर था जनरली, और इसमें बहुत सारे घुमावदार मोड़ थे इस स्ट्रीट में, ओके, जिसे हम प्लेसेस के नाम से जानते हैं। और ये जो प्लेसेस थे ये बहुत स्ट्रेंज एंगल्स बनाते थे एंड कर्व्स बनाते थे। जैसे होता है ना, हम लोग ब्रिज वगैरह के ऊपर से देखते हैं तो रास्ते कोई किधर मुड़ रहा है, कोई किधर मुड़ रहा है, उस तरीके से आप समझने की कोशिश करिए। और ये जो स्ट्रीट था ये हमेशा एक दूसरे को कट करता था, मतलब एक रास्ते से दूसरा रास्ता गुजर रहा है, दूसरे रास्ते से तीसरा रास्ते का जगह निकल जा रहा है, ओके। एंड जो आर्टिस्ट थे उन्होंने डिस्कवर किया ये तो बहुत अच्छी बात है, यहाँ पर तो एक अच्छी खासी पॉसिबिलिटी है। किस चीज़ की पॉसिबिलिटी है, देखिए अभी हमने ऊपर क्या देखा कि ओ हेनरी जो है वर्ड प्ले करते हैं, तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा ह्यूमर भी मिलेगा। इन्होंने एक डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि मान लीजिए एक कलेक्टर है और उसे पैसे कलेक्ट करने हैं, किस चीज़ के करने हैं, पेंट्स के, पेपर्स के, कैनवस के। लेकिन जब कभी भी वो यहाँ से ट्रेवर्सिंग करेगा, ट्रेवर्सिंग मीन्स क्या होता है, ट्रैवल अक्रॉस, वो जब इस रोड से आगे बढ़ेगा तो वो सडनली देखेगा कि वो उसी जगह पर आ गया है जहाँ से उसने शुरू किया था और उसे एक भी पैसा पेमेंट नहीं मिला है। तो फ़ायदा किसका हो जाएगा, अल्टीमेटली ऑफकोर्स आर्टिस्ट का ही फ़ायदा हो जाएगा। तो ये बोलने का तरीका है O हेनरी का, ऐसी कोई बात नहीं है एक्चुअली। तो ये क्या बोल रहे हैं आगे देखिए कि डिफरेंट डिफरेंट जगह से ग्रीन विच विलेज, यहाँ के जो लोग होते थे, क्वेंट मीन्स क्या होता है, pleasant in an old fashioned way. तो ये जो पर्सन्स होते थे ये धीरे धीरे आने लगे उसी स्क्वायर वाली जगह पर, उसी स्ट्रीट पर। ओके, प्राउलिंग मीन्स क्या होता है, मूविंग क्वाइटली, मतलब मूव हो जाना, एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट हो जाना। धीरे धीरे सभी लोग इसी स्क्वायर स्ट्रीट में आकर शिफ्ट होने लगे थे। एंड देखिए ये जो लिखा हुआ एटीन सेंचुरी गैबल्स, तो गैबल्स क्या होता है, हम पुराने टाइम में ऐसे ट्रायंगुलर शेप के जो घर देखते हैं जिनकी दीवारों वगैरह पर इस तरीके का शेप रहता है, उसे हम लोग गैबल्स बोलते हैं। एंड डच एटिक्स क्या होता है, डच एटिक्स मीन्स होता है जो स्पेस वाले जो रूम रहते हैं इनसाइड में वो। तो ये जो एरिया था, इस एरिया में गैबल्स स्टाइल में Dutch attics, it, it means that अच्छे खासे स्पेस वाले घर जो है ना बहुत कम भाड़े में मिल रहे थे। और जो भी आर्टिस्ट वगैरह यहाँ पर आकर रहने लगे वो अपने साथ क्या इंपोर्ट करते थे, देखिए वो अपने साथ इंपोर्ट करते थे प्यूटर मग्स। प्यूटर मग्स क्या होता है, ऐसा मग जो ग्रे एलॉय से बना हो। एलॉय क्या है, एक सब्सटेंस है। ओके, और इनके साथ रहते थे सेफिंग डिशेस। सेफिंग डिशेस क्या होते हैं, शेफिंग मीन्स होता है being worn out because of rubbing. तो इनके जो बर्तन वगैरह होते थे इतने यूज़ किए हुए रहते थे जो कि ये शेफिंग दिखते थे, एकदम रब आउट दिखते थे। And from six avenue and become a colony. और धीरे धीरे देखते देखते ये जो एरिया था पूरी तरीके से कॉलोनी में चेंज हो चुका था। नेक्स्ट पेज में देखिए हम लोग क्या देख रहे हैं। At the top of the squatty, squatty means क्या होता है, जो short and thick, short and thick एक बिल्डिंग थी जो कि तीन मंजिला थी, थ्री स्टोरी, एंड उसमें स्यू एंड जॉन्सी बोलकर दो लड़कियां थी और वो आकर यहाँ पर अपना स्टूडियो उन्होंने सेट किया था। Johnsy was familiar for Joanna. देखिए ये कंफ्यूज होने वाली कोई बात नहीं है, जॉन्सी जो नाम था जोआना के लिए फैमिलियर था। It means that Joanna को ही जॉन्सी बोलकर बुलाया जाता था, ये उसका निक नेम था, फैमिलियर नेम था। One was from Maine and the other from California. तो ये जो दो लड़की थी स्यू एंड जॉन्सी, इसमें से एक मेन से थी एंड दूसरी जो है कैलिफोर्निया से थी। Okay, they had met at the table d'hote of an English street Delmonico's and found their taste in chicory salad and bishop's slip so congenial That the joint studio resulted. तो देखिए यहाँ क्या बोला जा रहा है कि ये जो स्यू एंड जॉन्सी थी, ये दोनों एक दूसरे से इंग्लिश स्ट्रीट और उस स्ट्रीट का नाम दिया हुआ है डेलमोनिकोस, वहाँ के डिहॉटी पर मिली थी, डिहॉटी Table, ओके, ये हो सकता है किसी रेस्टोरेंट का एरिया हो, वहाँ पर मिली थी। और इन्होंने पाया कि इनका जो टेस्ट है ना वो हर चीज़ में एग्जैक्टली एक है, चाहे वो खाने के मामले हो, शिकारी सैलेड, it means that शिकारी एक टाइप का प्लांट होता है, तो उसमें भी इनका इसका टेस्ट एकदम एक जैसा था दोनों का। उसके अलावा बिशप्स स्लिप, बिशप्स क्या होता है, देखिए जो क्रिश्चियन का जो हेड रहता है उसे बिशप्स बोलते हैं, तो उनके जो स्लीप्स होते थे, it means उनका जो ड्रेसिंग अटायर होता था, या फिर कॉन्जेनियल, कॉन्जेनियल मीन्स क्या होता है, सिमिलर इंटरेस्ट। तो स्टूडियो वगैरह क्यों खोला इन्होंने, because इनका हर चीज़ में इंटरेस्ट बिल्कुल सेम था और इसी के चलते ये जो स्टूडियो बना इसी का रिजल्ट था। It means उनकी इतनी अच्छी पटी कि वो लोग आगे चलकर स्टूडियो खोल लिए। That was in May, और ये मई की बात है, नवंबर में, जो कि पूरी तरीके से कोल्ड चल रहा था। Unseen stranger whom the doctors called pneumonia. तो देखिए पहले ही लिखा हुआ है कि ओ हेनरी जो है वर्ड्स के साथ बहुत प्ले करते हैं, तो यहाँ पर निमोनिया को क्या बोलकर इंट्रोड्यूस करवाया गया है कि एक अनसीन स्ट्रेंजर था जो कि दिखाई नहीं देता था, तो निमोनिया को कौन देख सकता है, ठंड के चलते जो निमोनिया हो जाता है, और डॉक्टर्स उसको क्या बोलते थे, बोलते थे mister pneumonia. Okay, stalked about the colony touching one here and there with his icy fingers. तो देखिए ये क्या करता था, स्टॉक्ड मीन्स क्या होता है, हॉन्टिंग। ये जो है ना पूरे कॉलोनी को हॉन्ट कर रहा था, हर किसी को हो रहा था, और हर अपने आइसी फिंगर्स से सबको टच कर रहा था। Okay, over on the east side this ravager strode boldly, smiting his victims by scores, but his trot slowly through the maze of the narrow and moss grown places. लेकिन देखिए अब मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, जैसे कोरोना विलेज एरिया में कम हुआ था एंड यहाँ पर बहुत ज़्यादा हुआ था। तो ये जो निमोनिया था ना, ये बहुत रैवेजर स्ट्रॉड, it means बहुत बोल्ड तरीके से चलता था। कहाँ पर, ईस्ट साइड में, इस साइड में अच्छे खासे लोगों को अफेक्ट किया था, काफ़ी लोगों को विक्टिम बनाया था। स्मिटिंग मीन्स क्या, स्ट्राइक विथ फर्म ब्लो। तो ये जो इनका जो बहुत ज़्यादा ब्लो, जो हवा चल रही थी, उससे काफ़ी लोगों को बड़े स्कोर में इसने लोगों को गिराया था, अपना विक्टिम बनाया था। लेकिन ये थोड़ा स्लो था, है ना, स्लो था कहाँ पर था, जहाँ पर मॉस ग्राउंड प्लेसेस है, जहाँ पर काई वगैरह जमी हुई होती हो, उस प्लेसेस में ये थोड़ा कम चल रहा था। नेक्स्ट देखिए, mister Pneumonia was not only what you would call a chivalric cold gentleman. Mister Pneumonia कोई वैसा कुछ नहीं था जिसको आप बोलोगे कि सिवेलरिक ओल्ड जेंटलमैन, बहुत पोलाइट जेंटलमैन नहीं था ये।
Mite of a little woman with blood thinned by California Zephyrus was hardly fair game for the red fisted short breathed old duffer. तो देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, माइट मीन्स क्या होता है, स्मॉल। तो एक ऐसी वुमेन जिसका ब्लड थिन हो जाता है कैलिफोर्निया जेफरस से, जेफरस क्या होता है, जेंटल ब्रीजेस, तो हल्की फुल्की हवा चलने से भी ऐसी लड़की जिसका ब्लड पूरी तरीके से थिन हो जाता है, सूख जाता है, जिसको हद से ज़्यादा ठंड लगता है, उसके लिए तो ये बहुत भयंकर गेम था जिसमें कि red fisted short breath old duffer. और ये जो न्यूमोनिया की जो हवा जो चलती थी ना, बहुत ज़्यादा रफ होती थी, तो उसके लिए ये गेम जो था बहुत ज़्यादा फेयर था, बहुत मुश्किल था उस लड़की के लिए सर्वाइव करना। But Johnsy he smote and she lay secretly moving on her painted iron bedstead, looking through the small Dutch window panes at the blank side of the next brick house. लेकिन देखिए यहाँ पर ये जो हवाएँ है ये जॉन्सी के लिए अच्छी प्रूफ नहीं हुई और वो दिन भर पड़ी रहती थी। स्कार्सली मीन्स क्या होता है, रेयरली मूविंग, हाँ, बहुत मुश्किल से अपने बेड पर से आ, हिलती थी वो, एंड पूरे दिन ऐसे ही वो बेडशीट पर पड़ी रहती थी, looking through the small Dutch window panes. और वो क्या करती थी, वो डच एटिक्स वाला जो रूम था जिसमें अच्छा खासा स्पेस होता था, उससे वो विंडो के बाहर देखती रहती थी। At the blank side of the next brick house, दूसरा जो घर था उस तरफ वो कंटिन्यूअसली देखती रहती थी। अब देखिए जॉन्सी की तो तबीयत पूरी तरीके से ख़राब है, तो एक दिन डॉक्टर इनवाइट करते हैं स्यू को हॉलवे में, एंड उनके जो आईब्रोज है ना बहुत ज़्यादा शैगी है एंड ग्रे आईब्रो है, it means tension से, ठीक है। शैगी मीन्स क्या होता है, जो अनऑर्गेनाइज्ड होता है। और क्या बोलते हैं वो, she has one chance in let us say ten. तो वो क्या बोलते हैं, आप ऐसा बोल सकते हो कि दस में से उसके पास सिर्फ एक ही चांस है। किसके पास है, जॉन्सी के पास है। He said as he shook down the mercury in his clinical thermometer. तो उन्होंने, इन्होंने ये जो सेंटेंस कहा वो तब कहा जब वो अपने मरकरी थर्मामीटर को ऐसे हिला रहे थे। और उसके बाद वो क्या बोलते हैं, and that chance is for her to want to live. और ये भी चांस उसके पास तब है जब वो खुद जीना चाहेगी। Your little lady has made up her mind that she is not going to get well, has she anything on her mind. तो देखिए डॉक्टर इनको ये बोलते हैं शिव को कि आपकी जो लिटिल लेडी है उन्होंने अपना माइंड बना लिया है कि वो जिंदा होने वाली है ही नहीं और अच्छी नहीं होने वाली है और वो जीना भी नहीं चाहती है। तो क्या उसके माइंड में कुछ ऐसा है जो कि उसे परेशान कर रहा है? She she wanted to paint the Bay of Naples some day said Sue. तो शिव क्या बोलती है कि शायद वो ये जो वो तो पेंटर है तो वो हो सकता है बे ऑफ नेपल्स को ड्राइंग करना चाहती है, तो शायद यही चिंता उसको खाती होगी। पेंट बॉश, बॉश मीन्स क्या होता है, नॉनसेंस। डॉक्टर क्या बोलता है, पेंट मतलब पेंट को लेकर कोई इतना ज़्यादा एनेक्सियस नहीं हो सकता है। Has she anything on her mind worth thinking twice, a man for instance. तो देखिए डॉक्टर क्या बोलते हैं, क्या उसके माइंड में कुछ ऐसा चल रहा है जिसके बारे में वो बार बार सोचे, क्या कोई इंसान तो अ मैन सेट स्यू तो स्यू क्या बोलती है? अ मैन क्वेश्चन करती है। Jew's harp twang in her voice is a man worth but no doctor there is nothing of the kind तो देखिए स्यू क्या बोलती है? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट तरीके से बोलती है। जूज हार्प ट्वेंग क्या है? म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। तो बहुत घबराई हुई आवाज़ में वो बोलती है, एक मैन इतना वर्दी हो सकता है? लेकिन फिर बोलती है बट नो डॉक्टर ऐसा कोई भी नहीं है, ऐसा कोई बात नहीं है। Well it is the weakness then तब डॉक्टर क्या बोलते हैं? अच्छा ठीक है, जब ऐसी बात नहीं है तब हो सकता है ये कमजोरी ही होगी। और उसके बाद क्या बोलते हैं कि जितने जो मेरा साइंस है, मैं जितने भी फिल्टर्स अप्लाई कर सकता हूँ, it means मैं जितने भी एफर्ट्स ले सकता हूँ मैं वो लूँगा और इसे एकम्प्लिस करने की कोशिश करूँगा। एकम्प्लिस मीन्स क्या होता है? सक्सेसफुल करने की कोशिश करूँगा। But whenever my patient begins to count the carriage in her funeral process, I subtract 50% from the curative power of medicines. लेकिन देखिए डॉक्टर यहाँ पर क्या बोलते हैं कि जब भी कभी मेरे जो पेशेंट्स रहते हैं वो फ्यूनरल प्रोसेसन की तरफ जाते हैं। प्रोसेसन मतलब क्या होता है? मार्च करना, आगे बढ़ना। किस तरफ बढ़ना? फ्यूनरल मतलब ऐसे पेशेंट जो ठीक होना ही नहीं चाहते हैं, जो मरना ही चाहते हैं, तब उनके ऊपर मेडिसिन्स का भी जो पावर है ना वो फिफ्टी परसेंट तक ख़त्म हो जाता है। क्यूरेटिव मीन्स क्या होता है? क्योरिंग पावर। जो मेडिसिन्स वगैरह में किसी को ठीक करने का जो पावर होता है उसे ही क्यूरेटिव पावर यहाँ पर बोला गया है। If you will get her to ask one question about the new winter styles in cloak sleeves, I will promise you a one in five chance for her instead of one in ten. तो देखिए डॉक्टर यहाँ पे क्या सजेस्ट करते हैं कि अगर तुम उससे new winter styles in cloak sleeves के बारे में बात करो, it means जो नए नए ड्रेसेस जो आते हैं, जो नया फैशन होता है उसके बारे में अगर बात करो और वो तुम्हें रिप्लाई करती है तो मैं प्रॉमिस करता हूँ कि इसका जो चांस है वो वन इन टेन से बढ़कर वन इन फाइव हो जाएगा। तो देखिए डॉक्टर के जाने के बाद शिव अपने वर्क रूम में जाती है और वर्क रूम से जाकर जापानीज़ नैपकिन लेके आती है। जापानीज़ नैपकिन क्या होता है? पेपर, because वो लोग आर्टिस्ट थे, पेंटिंग वगैरह करती थी तो उनके पास कुछ पेपर थे और जो कि कम्प्लीटली वेटेड थे, तो वो पल्प इसको यहाँ पर दिखाया गया। और उसके बाद स्वैगर्ड मीन्स क्या होता है? वॉकिंग इन डिफरेंट स्टाइल। वो जॉन्सी के रूम में आती है चलकर और उसके बाद उसके हाथ में एक ड्राइंग रूम है, साथ में ही क्या whistling rag time. Whistling rag time क्या होता है? म्यूजिकल प्ले करना, म्यूजिक्स को प्ले करना। तो वो म्यूजिक्स प्ले करती है और जॉन्सी जो है म्यूजिक चलने के बावजूद भी बहुत कम ध्यान देती है, scarcely making a ripple under the blade bed clothes. मतलब वो अपने बेड के भीतर से बेड का जो बेडशीट ओढ़ के रखा है उसने, उसमें से बहुत कम मूव करती है, मूवमेंट ही नहीं करती है। एंड उसका जो फेस रहता है टुवर्ड्स द विंडो, वो विंडो के ही तरफ रहती है। Sue stopped whistling thinking she was asleep. और जब वो बिल्कुल भी रिप्लाई नहीं करती है तो स्यू सोचती है कि ये सो चुकी है, इसीलिए वो जो म्यूज़िक प्लेयर वो चला रही थी वो उसे बंद कर देती है। तो आज के हम स्टोरी में इसका यहीं तक रखेंगे, नेक्स्ट टाइम हम इसका कंटिन्यू करेंगे इसके पेजेस को। And thank you so much. और आप मुझे कमेंट करके बताइए आपका स्टोरी कैसा लगा।